नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में उद्योगों को बढ़ावा देने की तैयारी। झारखंड की Hemant Soren सरकार जापानी निवेशकों से राज्य में निवेश का आग्रह करेगी। इसके लिए Japan chamber of commerce and industry in India के प्रतिनिधियों के साथ बात की जाएगी। बता दें, जेसीसीआईआई भारत में पंजीकृत जापानी व्यवसायियों की संस्था है। इसका मुख्यालय दिल्ली में है। झारखंड में उद्योगों को बढ़ावा देने की तैयारी की जा रही है। इसी के तहत सरकार जापानी निवेशकों से राज्य में निवेश का आग्रह करेगी। पिछले दिनों जापानी काउंसुलेट के साथ मुख्यमंत्री Hemant Soren की हुई मुलाकात के दौरान इस पर चर्चा की गई थी। इस दौरान जापानी निवेशकों को राज्य सरकार द्वारा दी जा रही सुविधाओं की जानकारी उपलब्ध कराने की बात कही गई थी। इसके बाद तय किया गया कि जेसीसीआईआई के प्रतिनिधियों के साथ बैठक कर उन्हें राज्य में निवेशकों को दी जाने वाली सुविधा के बारे में जानकारी दी जाएगी। मौसम का मिजाज बदल रहा है। बता दें, मौसम विभाग ने बताया कि रात के तापमान में कमी आने से ठंड में बढ़ोतरी होगी। हालांकि इस बीच मौसम शुष्क रहेगा। रात का तापमान नीचे आने से सिहरन होगी। मौसम विभाग रांची के अनुसार झारखंड के ऊपर अभी कोई सिनोप्टिक फीचर नहीं बना है, इसलिए मौसम में कोई खास बदलाव देखने को नहीं मिलेगा। पिछले 24 घंटे के मौसम के बारे में बताया गया कि सबसे कम तापमान बोकारो थर्मल में 14 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। पैंसठ हजार पारा शिक्षकों के स्थायीकरण पर इस माह निर्णय। राज्य में समग्र शिक्षा अभियान के तहत कार्यरत लगभग पैंसठ हजार पारा शिक्षकों के स्थायीकरण तथा वेतनमान पर इस माह निर्णय हो सकता है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने प्रस्तावित सेवा शर्त नियमावली पर निर्णय लेने के लिए 8 नवंबर को उच्च स्तरीय कमेटी की बैठक बुलाई गई है। विभागीय मंत्री जगरनाथ महतो की अध्यक्षता वाली उच्च स्तरीय कमेटी की इस बैठक में विकास आयुक्त, वित्त सचिव, कार्मिक सचिव, शिक्षा सचिव आदि शामिल होंगे। एएनएम जीएनएम प्रवेश परीक्षा में शामिल होने के लिए 15 नवंबर तक भरे जाएंगे ऑनलाइन फॉर्म। झारखंड संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद ने राज्य के सरकारी एएनएम स्कूलों तथा एएनएम ट्रेनिंग सेंटरों में दाखिले हेतु आयोजित की जाने वाली प्रवेश परीक्षा में शामिल होने के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू कर दी है। इस प्रवेश परीक्षा में शामिल होने के लिए 15 नवंबर तक ऑनलाइन आवेदन भरे जाएंगे। 500 महिलाओं से 25 लाख की ठगी। तोरपा प्रखंड की 500 महिलाओं से फैब्रिक पेंटिंग शिक्षण के नाम पर 25 लाख रुपए की ठगी कर ली गई है। ठगी करने के बाद शिक्षण केंद्र का संचालक कार्यालय से सामान समेट कर फरार हो गया है और उसका मोबाइल भी बंद है।
बता दें, आरोपी ने सभी महिलाओं का अकाउंट नंबर, आधार कार्ड की फोटोकॉपी लेकर हस्ताक्षर भी कराया है। पीड़ित महिलाएं शनिवार को थाना प्रभारी से मिलकर मामले की मौखिक जानकारी दी। उन्हें डर है कि कहीं खाते से भी पैसा न निकाल लिया जाए। बताया जाता है कि लोक संस्था कल्याण विकास सेवा संस्थान के नाम पर तोरपा, डोडमा और उयूर गुड़िया में एक महीने पहले प्रशिक्षण केंद्र खोला गया था। केंद्र के बाद पेट्रोल डीजल के दाम घटाने पर क्यों मौन है हेमंत सरकार? बीजेपी। केंद्र के द्वारा पेट्रोल डीजल पर एक्साइज ड्यूटी कम किए जाने का स्वागत करते हुए बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने एक तरफ केंद्र सरकार को धन्यवाद दिया तो वहीं प्रदेश के सत्ताधारी दल पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि विधवा विलाप करने वाली सत्ताधारी दल प्रदेश में भी वैट में कमी करे ताकि आम लोगों को राहत मिल सके। उन्होंने राज्य सरकार से केंद्र की तर्ज पर पेट्रोल डीजल की कीमतों में कमी करने की मांग की है। झारखंड के छह जिलों में बिजली संकट। डीवीसी ने झारखंड बिजली वितरण निगम को दिए अल्टीमेटम के मुताबिक कमांड एरिया के जिलों में बिजली कटौती शुरू कर दी है। इससे राज्य के छह जिलों रामगढ़, हजारीबाग, कोडरमा, बोकारो, धनबाद और गिरिडीह में बिजली उपभोक्ताओं की परेशानी बढ़ गई है। बता दें, इन इलाकों में चार से लेकर आठ घंटे तक की लोड शेडिंग हो रही है। ग्रिड सब स्टेशन शुरू होने से जेवीएनएल का कई हिस्सों में अपना नेटवर्क हो गया है, इसलिए डीवीसी के कटौती की मार कम पड़ रही है। झारखंड के सभी जिलों में पूरे उल्लास के साथ मना भाई दूज व गोवर्धन पूजा। झारखंड के लोहरदगा एवं गढ़वा समेत सभी जिलों में पूरे उल्लास के साथ भाई दूज व गोवर्धन पूजा की गई। सुबह से ही पूजा को लेकर बहनें तैयारी कर रही थी। बहनों ने पूजा कर अपने भाइयों की लंबी आयु की कामना की। इसके बाद भाइयों ने बहनों को उपहार भेंट किया। बता दें, लोहरदगा जिले में भाई दूज उत्साह के साथ मनाया गया। बहनों ने भाइयों की लंबी उम्र की कामना की। दसवीं कक्षा में है तो राष्ट्रीय प्रतिभा खोज परीक्षा के लिए करें आवेदन। राष्ट्रीय प्रतिभा खोज परीक्षा की प्रक्रिया शुरू हो गई है। बता दें, झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने आवेदन जमा करने की तिथि घोषणा कर दी है। आवेदन 8 से 28 नवंबर तक ऑनलाइन जमा होगा। परीक्षा 16 जनवरी को होगी। बता दें, दसवीं कक्षा में पढ़ रहे विद्यार्थी इसके लिए आवेदन कर सकेंगे। आप दसवीं कक्षा में पढ़ रहे हैं तो आपके लिए अवसर है। बता दें, झारखंड एकेडमिक काउंसिल की आधिकारिक वेबसाइट jac dot jharkhand dot G O V dot in से परीक्षा से संबंध में जानकारी प्राप्त की जा सकती है। महापर्व छठ की तैयारी शुरू। छठ महापर्व को लेकर शुक्रवार को सिटी एसपी सौरभ ने एसडीएम दीपक कुमार दुबे के साथ सुरक्षा व्यवस्था के दृष्टिकोण से हटिया डैम और बड़ा तालाब छठ घाट का निरीक्षण किया। इस दौरान एसडीएम ने बताया कि छठ घाटों में पानी अधिक होने की वजह से घाटों में सुरक्षा घेरा बनाया जाएगा। उन्होंने कहा कि अन्य विभाग से कोऑर्डिनेशन स्थापित कर लाइटिंग की व्यवस्था की जाएगी ताकि छठ व्रतियों को कोई परेशानी न हो।
जंगली हाथी ने बुजुर्ग महिला को मार डाला। झारखंड के गुमला जिले के चैनपुर प्रखंड स्थित कुरुमगढ़ थाना के मरवा गांव में जंगली हाथी ने सुधनी देवी को कुचलकर मार डाला। बता दें, पटकने के बाद पैर से बुरी तरह कुचलने से बुजुर्ग महिला की मौत हो गई। मृतका मेहमानी कर अपने घर लौट रही थी, तभी हाथी से सामना हो गया। हाथी ने रोरेत गांव निवासी सुधु उरांव के एक काड़ा को भी मार डाला। लातेहार के नाबालिग छात्रा से दुष्कर्म। झारखंड के लातेहार जिले के मनका थाना क्षेत्र की बिसुनबाद पंचायत की नौवीं कक्षा की नाबालिग छात्रा के साथ दुष्कर्म का मामला प्रकाश में आया है। पीड़िता के परिजनों ने मिनिका थाना में राजेंद्र तुरी के खिलाफ नामजद प्राथमिकी दर्ज कराई है। मनका थाना प्रभारी गौतम कुमार ने बताया कि पीड़िता के आवेदन पर प्राथमिकी दर्ज कर ली गई है। पूर्वी सिंहभूम में स्वाइन फ्लू, डेंगू और जापानी बुखार के संदिग्ध। झारखंड में कोरोना से ठीक से अभी उबार भी नहीं कि स्वाइन फ्लू, डेंगू और जापानी बुखार ने मुश्किलें बढ़ा दी है। बता दें, राज्य के पूर्वी सिंहभूम जिले के जमशेदपुर में स्वाइन फ्लू, डेंगू और जापानी बुखार के संदिग्ध मिले हैं। इसे गंभीरता से लेते हुए इन्हें टीएमएच में भर्ती करा दिया गया है। नमूना लेकर जांच के लिए भेज दिया गया है। इकबाल आलम बने the institute of engineering Jharkhand इकाई के अध्यक्ष। The institute of engineering Jharkhand राज्य इकाई की इकसठवीं वार्षिक आम सभा का आयोजन शनिवार को नेपाल हाउस स्थित इंजीनियरिंग भवन में किया गया। आम सभा में सत्रह इक्कीस तेईस के लिए नव निर्वाचित पदाधिकारियों को कार्यभार सौंपा गया। निवर्तमान अध्यक्ष सिया रंजन कुमार सिंह ने सीसीएल के सेवानिवृत्त प्रबंधक इकबाल आलम को अध्यक्ष पद पर प्रभार सौंपा। सांसद संजय सेठ ने कहा, पेट्रोल डीजल की कीमत में पाँच रुपये प्रति लीटर की कटौती करे राज्य सरकार। पेट्रोल और डीजल की कीमतों में प्रति लीटर पाँच रुपये और दस रुपये की कटौती के बाद रांची के सांसद संजय सेठ ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बधाई दी है। उन्होंने कहा है कि केंद्र सरकार आम लोगों का दर्द समझती है, इसलिए प्रधानमंत्री ने दीपावली पर देश को बड़ा तोहफा दिया है। इसके साथ ही उन्होंने राज्य सरकार के मुखिया Hemant Soren से भी मांग की है कि राज्य सरकार भी अपने हिस्से में से पेट्रोल और डीजल में पाँच रुपये प्रति लीटर की कटौती करे। संजय सेठ ने कहा, देश के कई राज्यों ने पेट्रोल डीजल पर वैट कम कर दिया है। कोविड रोधी टीकाकरण को ले मेगा ड्राइव आज। गढ़वा जिले में कोविड रोधी वैक्सीनेशन को लेकर रविवार से तीन दिनों तक मेगा ड्राइव चलेगा। मेगा ड्राइव 9 नवंबर तक चलेगा। इस संबंध में civil surgeon doctor Kamlesh Kumar ने बताया कि उक्त मेगा ड्राइव में स्वास्थ्य विभाग के अलावा अन्य विभाग के सहयोगी से जिले की 103 पंचायत के 18 वर्ष से अधिक उम्र के सभी लोगों को वैक्सीनेशन का पहला डोज देने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है।
जल कुंभी मुक्त होंगे तालाब। रांची में दो करोड़ रुपए की लागत से खरीदी गई बीड हार्वेस्टर मशीन झारखंड में पहली बार आई है। बता दें, झारखंड ही नहीं बल्कि बिहार, उड़ीसा समेत अन्य पड़ोसी राज्यों में भी यह बीड हार्वेस्टर मशीन नहीं है। रांची नगर निगम पहले रेंट पर इस मशीन को लेना चाहता था, बाद में हिम्मत जुटाकर उसने यह मशीन खरीद ली है। यह मशीन बड़े से बड़े तालाब को तीन घंटे में जलकुंभी और कचरे से मुक्त कर देगी। इस मशीन से जगन्नाथपुर तालाब को साफ किया गया है। जल्द ही कांके डैम, धुरवा डैम, बड़ा तालाब समेत राजधानी के कई छोटे बड़े तालाबों से जलकुंभी और कचरा साफ किया जाएगा। 10 नवंबर से शुरू होगी अहमदाबाद रांची रूट पर फ्लाइट। अब झारखंड की राजधानी रांची से गुजरात के अहमदाबाद तक का सफर आसान होगा। दरअसल देश की सबसे बड़ी कंपनी इंडिगो 10 नवंबर से अहमदाबाद रांची रूट पर फ्लाइट्स का संचालन शुरू करेगी। कंपनी ने शनिवार को जारी बयान में बताया कि अहमदाबाद रांची रूट पर उसकी फ्लाइट सप्ताह में चार दिन संचालित होगी। एक नवंबर से अहमदाबाद जोधपुर के बीच उसकी फ्लाइट शुरू हो चुकी है। वनरक्षियों ने मंत्री व विधायक को सौंपा ज्ञापन। झारखंड राज्य अवर वन सेवा संघ पश्चिमी सिंहभूम जिला इकाई के प्रतिनिधिमंडल ने मंत्री जोबा मांझी और चाईबासा विधायक दीपक बिरुआ को उनके आवास पर पहुंचकर प्रतिनिधिमंडल ने वनपाल नियुक्ति नियमावली 2020 के विरोध में ज्ञापन सौंपा। झारखंड राज्य अवर वन क्षेत्र कर्मी नियमावली 2014 के अनुसार वनपाल के शत प्रतिशत पद कार्यरत वनरक्षियों के द्वारा ही प्रोन्नति से भरा जाना है, इसलिए नई नियमावली के तहत ऐसा नहीं किया जा रहा। किसानों को मिला पाँच हजार में सोलर पंप। रांची का नगड़ी प्रखंड, जहां के विभिन्न गांवों में Jharkhand renewable energy development agency ने किसानों को दो एचपी का समरसेबुल पंप प्रदान किया है ताकि वे अपने खेतों में सिंचाई कर सके। बता दें, नगरी प्रखंड में कई किसानों ने इस योजना का लाभ उठाते हुए लगभग तीन महीने पहले अपने खेतों में सोलर पंप लगवाया है। जेरेडा ने पीएम कुसुम योजना के तहत सत्तर प्रतिशत सब्सिडी पर किसानों के खेत में पंप लगाया है। किसानों को सिर्फ पाँच हज़ार रुपये देने पड़े हैं।